हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Udan Pariwar chankya classes में। आई होप सभी अच्छे होंगे। तो आज का टॉपिक हमारा वेवेल योजना से है और शिमला समझौता, यानी कि वेवेल योजना वेरी वेल योजना क्यों थी और शिमला समझौता फेल क्यों हो गया, जिसके कारण ये दोनों ही फेल हो जाते हैं। उसके बाद नई योजना आती है। ध्यान ही हमारा ज्ञान है, चीज़ों को अच्छे से समझ के चलेंगे, पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से आसान शब्दों में समझेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते चलेंगे, ध्यान देंगे। जो क्रिप्स मिशन था जब वो विफल हो गया, उसके बाद भारतीयों ने सोचा कि ब्रिटिश के सामने बिना मतलब के ये जो हम अपनी पेशकश कर रहे हैं ला ला कर अलग अलग चीज़ों की, ये व्यर्थ है। इसी के लिए उन्होंने क्या किया, वर्धा, गुजरात के वर्धा में कांग्रेस समिति की बैठक में अंग्रेजों भारत छोड़ो का प्रस्ताव पारित किया। कब किया? 14 जुलाई 1942 को। ठीक है, एक तो चीज़ ही हो गई, वर्धा गुजरात में भारत छोड़ो का प्रस्ताव कहाँ पारित किया गया था? वर्धा में। कब? क्रिप्स मिशन की विफल के बाद। कब? 14 जुलाई 1942 को। ठीक है, अनुमोदन कब होता है इसका? 8 अगस्त 1942 को अनुमोदन होता है, भारत छोड़ो यानी कि अंग्रेज भारत छोड़ो। ठीक है, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन है जो हमारा। ठीक है, अनुमोदन 8 अगस्त 1942 को। लेकिन आंदोलन की शुरुआत, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब होती है? अगस्त 1942 में। कब होती है? अगस्त 1942 में। शुरुआत 9 अगस्त 1942, ध्यान रखेंगे, जिसे हम agust kranti के नाम से भी जानते हैं। तो मैंने agust kranti agust prastav की वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप वहां से उसको पढ़ सकते हैं, कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। स्थान कहाँ था? जो इसका स्थान था वो था ग्वालियर का टैंक मैदान। ठीक है, महाराष्ट्र का ग्वालियर का टैंक मैदान, जहाँ पर कांग्रेस के अधिवेशन भी हुए थे। और इस आंदोलन वाली स्थिति में, यानी कि जब आंदोलन चल रहा था, अंग्रेजों को दिखा, ब्रिटिश को दिख रहा था ना कि भारत छोड़ो आंदोलन बहुत तीव्र गति से आगे बढ़ रहा है, इसी के, इसी को मद्देनजर रखते उन्होंने क्या किया कि अक्टूबर 1943 में लॉर्ड लिनलिथगो, जो भारत छोड़ो आंदोलन के समय वायसराय थे, कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो के स्थान पर इन्हें हटा दिया, के स्थान पर लॉर्ड वेवेल को भारत का वायसराय बनाया। तो दूसरा पॉइंट क्या आएगा, लॉर्ड वेवेल को किसके बाद वायसराय बनाया गया? लॉर्ड लिनलिथगो के साथ। ठीक है, वायसराय से रिलेटेड आपको बहुत पॉइंट याद होने चाहिए कि कौन किस घटना के संबंधित था। जैसे 1942 भारत छोड़ो आंदोलन के समय लॉर्ड लिनलिथगो, फिर उसके बाद लॉर्ड वेवेल आए। लॉर्ड वेवेल द्वारा भारत के संवैधानिक गतिरोध को दूर करने के लिए, यानी कि जो आंदोलन चल रहे थे, एक विस्तृत योजना प्रस्तुत की गई। कब? 4 जून 1945, मोस्ट इंपॉर्टेंट, 4 जून 1945 को, जिसे वेवेल योजना कहा जाता है। वेवेल योजना की महत्वपूर्ण बातें जरूर पढ़ें, ध्यान दें।
पहला क्या था कि जो केंद्र में नई कार्यकारिणी परिषद का गठन होगा उसमें वायसराय तथा अन्य प्रमुख के अलावा सभी भारतीय होंगे, यानी कि वायसराय भी इन्हीं का ही होगा ब्रिटिश का, और सैन्य प्रमुख भी यही होगा। परिषद में मुस्लिम सदस्यों की संख्या हिंदुओं के बराबर होगी, ये इन्होंने कहा। भेदभाव पहले से हो रहा था लेकिन बराबर का दर्जा दिया, मुस्लिम और हिंदुओं की संख्या बराबर होगी। कार्यकारिणी परिषद एक अंतरिम सरकार के समान होगी, ठीक है, अंतरिम सरकार के समान होगी। और वीटो पावर का उपयोग केवल तब किया जाएगा जब कोई कारण हो, बिना कारण के कोई उपयोग नहीं होने का। और इन्होंने कहा कि सेकंड वर्ल्ड वार के बाद भारत स्वयं अपना संविधान बनाएंगे। तो संविधान, भारतीय संविधान बनाने के बाद किसने की? वेवेल योजना ने खुद का संविधान, ठीक है। उसके बाद भारत छोड़ो आंदोलन के नेता रिहा किए जाएंगे, यानी कि जिन्हें पकड़ लिया गया था। और शिमला में एक सर्वदलीय समझौता बुलाया जाएगा। तो अब हम बात करते हैं शिमला समझौता की। तो अब शिमला समझौता पे आते हैं। शिमला समझौता 25 जून 14 जुलाई तक चलता है, 25 जून से 14 जुलाई तक चलता है 1945 तक, ठीक है। शिमला समझौता में गांधी नहीं जाते, ठीक है। दूसरी बात, कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों के दोनों इसमें भाग लेते हैं शिमला समझौते में। अब विफल होने का कारण, मुस्लिम लीग चाहती थी कि वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में मुस्लिम सदस्यों का जो चयन होगा वो सिर्फ मुस्लिम लीग ही करेगी, कांग्रेस का कोई लेना देना नहीं था। लेकिन इसी के एवज में क्या हुआ, कांग्रेस द्वारा अस्वीकार कर दिया गया कि तुम भाड़ में जाओ, हम इसे अस्वीकार करते हैं। फलस्वरूप 14 जुलाई 1945 को वायसराय ने शिमला सम्मेलन विफल घोषित कर दिया कि तुम अब सभी ऐसी तैसी में जाओ। इसके बाद क्या होता है, कुछ टाइम बाद कैबिनेट मिशन आता है 1946 में, जिसको हमने ट्रिक से 14 मंत्रिमंडलीय सदस्य कौन सा किस पद पर था वीडियो बना रखी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे, आप उसको अच्छे से कवर कर सकते हैं। तो आज की वीडियो यदि आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।